हाय डियर फ्रेंड, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि shear stress distribution diagram के बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो ये इस प्रकार का क्वेश्चंस अगर जब भी आपके एग्जाम में पूछ लेता है तो कैसे इसको सॉल्व करेंगे वो चीज़ें मैं बता रहा हूँ। Draw shear stress distribution diagram for the following figure. दो फिगर की बात कर रहा है, इसका shear stress distribution diagram पूछा है। पहला है circular सेक्शन, दूसरा है आपका channel सेक्शन। तो इनका shear stress distribution diagram आपको ड्रॉ करके बताना है। तो यहाँ पर मैं ये दोनों का डायग्राम ड्रॉ करके बताऊंगा। हालांकि आपके पास बहुत सारे टोटल आपके अगर टेक्स्ट बुक में देखोगे तो टोटल एट सेक्शन का distribution diagram, stress distribution diagram बनाकर बताया भी है, ठीक है। तो चलिए इन दो का मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि ताकि आपको आसानी हो जाए, समझ में आ जाए, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे कि पहला जो है वो circular सेक्शन है। तो यहाँ पर आपने लिखने के टाइम पे यहाँ पे क्या कर देना है, आंसर लिखो, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है, आंसर इस प्रकार से हेडिंग डालो और पहला हेडिंग डाल के आपने लिख लेना है circular सेक्शन, ठीक है। circular सेक्शन ये हेडिंग आपने डाल दिया। अब circular सेक्शन, पहले तो circular सेक्शन होता कैसे उस प्रकार से बना लो। तो circular किस प्रकार से है, ये इसका सर्कल है, ठीक है, ये circular सेक्शन है और उसका न्यूट्रल एक्सिस यहाँ पे आएगा। ये सेक्शन का मतलब क्या होता है, जैसे मैं आपको बताऊं कि ये अगर कोई पाइप है, ठीक है, तो ये पाइप को अगर यहाँ से कट करोगे ना, यहाँ से अगर एक्स एक्स से कट करते हैं तो ये शेप ऐसे दिखेगा, ये वाला जैसे शेप दिखेगा, क्योंकि circular पाइप है। तो ये जो सेक्शन, ये जो मैंने कलर कर रहा हूँ ना, ये ब्लैक कलर से, ये सेक्शन जो होता है यही circular यहाँ पर बताया है, ठीक है। किसी भी आ, कोई आ, पाइप हो चाहे कोई चीज़ ऐसे, मतलब उसका सेक्शन इस प्रकार से बन रहा है, तो अगर ऐसा होता है तो उसके लिए बता रहा हूँ, ठीक है। ये चीज़ें हमें ध्यान में रखने हैं, ओके, ताकि आपको आइडिया मिल जाए। तो इस प्रकार का है, तो ये उसका न्यूट्रल एक्सिस है मान लो, ठीक है, ये न्यूट्रल एक्सिस है और यहाँ पे उसका डायमीटर से जा रहा है, ठीक है, ये उसका सेंटर होगा मान लो, ओके। तो ये क्या है, circular सेक्शन है, ठीक है। अब इस circular सेक्शन का अगर stress distribution, shear stress distribution diagram आपको बताना है तो shear stress क्या कैसा बनता है, ये थोड़ा सा मैं ऐसे बना देता हूँ, और जितना ये डायमीटर है इतना ये लाइन बना लेंगे, ठीक है। और इसका डायग्राम कैसे बनेगा, स्ट्रेस shear stress कैसा बनता है, ऐसे बनता है, ठीक है। इस प्रकार का आपका ये डायग्राम बन जाता है इस तरीके का। और यहाँ पर बता दें कि यहाँ पर टाउ की वैल्यू क्या है, यहाँ पे अगर टाउ स्ट्रेस की वैल्यू देखोगे तो जीरो है, यहाँ पर टाउ की वैल्यू क्या है, जीरो है। सबसे ज़्यादा अगर है तो यहाँ पे टाउ की वैल्यू है, यहाँ पे इसको टाउ मैक्सिमम बोला जाता है। और ये वैल्यू कितनी होती है वो भी बता देता हूँ कि जो इसका टाउ एवरेज जो होता है, एवरेज का four upon three tau ए वी, ठीक है। एवरेज का फोर अपान थ्री से मल्टीप्लिकेशन कर दोगे तो उसका टाउ मैक्सिमम मिल जाता है, ठीक है। अभी एवरेज कैसे निकालते हैं तो वो चीज़ें आपको, अ, ऑलरेडी मैं पढ़ा के रखा हूँ, मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, स्ट्रक्चर मैकेनिक्स वन देखिए, जिसमें ऑलरेडी मैंने बताया है कि ये टाउ एवरेज कैसे मिलेगा, ठीक है। टाउ एवरेज कैसे मिलेगा ये चीज़ें भी बताया है, कई सारे न्यूमेरिकल भी सॉल्व किए हैं, तो वो चीज़ें आप देख के समझ सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद से, अ, ट्राई करूँगा कि इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो लिंक प्रोवाइड करूँ, बाकी आप लोग, अ, वहाँ पे सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें है, ये पहला हो गया। दूसरे की अगर मैं बात करूँ तो दूसरा बोला है channel सेक्शन, ठीक है। सेकंड जो बोला है उसका नाम क्या है, channel सेक्शन। channel सेक्शन जब भी बोले ना, ध्यान अपने माइंड में बैठा लेना, channel सेक्शन में देखो पहला स्टार्टिंग सी से होता है तो उसका सी टाइप सेक्शन होता है। किस तरीके का होता है, इस तरीके का सेक्शन होता है, इस तरीके का आपको सेक्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इस तरीके का आपको सेक्शन देखने को मिलेगा। वैसे ही है जैसे कि मैं आपको बताऊं कि ये इस प्रकार से, आ, यहाँ पर मैं आपको ड्रॉ करके भी बता देता हूँ कि ताकि आप लोगों को समझ में आए। ये एक्चुअली सेक्शन है, ठीक है, ये इस प्रकार से होगा। मैं एक्चुअली थ्री डी डायग्राम तो नहीं बना पा रहा हूँ, लेकिन फिर भी ट्राई करूँगा कि आप लोग को ये समझ में आ सके, ठीक है, ये चीज़ें समझ में आ सके इस तरीके से मैं ट्राई करूँगा कि ताकि आप लोग को बन सके। देखो इस प्रकार का वो सेक्शन होता है, तो यहाँ से जैसे ये कट कर दिया जाए, अगर यहाँ से कट कर दिया जाए तो ये सेक्शन आपको देखने को मिलेगा। इस तरफ के, इस तरफ से आप देखोगे तो इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वो सेक्शन को लेकर हम बता रहे हैं, ठीक है। बाकी ये इसको बीम में भी यूज कर सकते हो, ठीक है, और स्टील स्ट्रक्चर के बीम में, कॉलम में, ऐसी जगह पे यूज किया जाता है। जो डीएसएस पढ़ रहे होंगे, डिजाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर, अभी तो थर्ड सेम का ये बता रहा हूँ, आगे जो आगे जाके पढ़ोगे तो ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। तो ये चीज़ें मैं यहाँ पर बता रहा था, ठीक है, ये चीज़ें आपको आइडिया मिल गई होगी। अभी आगे ये जो सेक्शन दिया गया है, ठीक है, इसमें हमको shear stress distribution diagram बताने हैं, ठीक है। तो ये तो सेक्शन है, ठीक है, तो channel सेक्शन जब भी बात करें तो सी सेक्शन होता है। अब इसका जो ये एक्स एक्सिस होता है ना, ये इस तरीके से बताता है, यहाँ पे ये न्यूट्रल एक्सिस होता है, ठीक है, ये एक्स एक्सिस, ठीक है, ये आपका क्या है, एक्स एक्सिस है, इस पे न्यूट्रल एक्सिस है, ठीक है। यहाँ पर इसके ऊपर ए और यहाँ पर बी है और यहाँ पर सी है, ये सी है पॉइंट। फिर बाद में यहाँ पे देखोगे कि ये बी और ये ए, ठीक है, इस प्रकार से दिया हुआ है। और इसका वाई एक्सिस देखोगे तो इस तरीके से यहाँ पे वाई एक्सिस आ रहा है, इस प्रकार से आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है।
अब इसको मुझे अगर इसका shear stress diagram draw करना है तो ये जो न्यूट्रल एक्सिस था ना, ये मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, थोड़ा सा डैश डैश करके आगे बना लेने का। फिर ये जितना डिस्टेंस था उतना मैंने ये बना लिया, ठीक है। ये जितनी हाइट का था वाई एक्सिस, वो चीज़ें मैंने यहाँ पर बना लिया है, ठीक है। ये चीज़ें आइडिया मिल गई। अब यहाँ पे देखो कि ए पर देखोगे, यहाँ पर जो ए पॉइंट है, यहाँ पर, यहाँ पर देखोगे कि कोई स्ट्रेस नहीं है, यहाँ पर टाउ क्या है, जीरो है, ठीक है। फिर बी पे देखो, ये भी थोड़ा सा मैं क्या करूँगा ना, डैश डैश करके ये बना लो ताकि आपको आसानी रहे, ड्रॉ करने में आसानी रहे। इस तरीके से बना लोगे ना तो आपको आसानी रहेगा, ठीक है, आसान रहेगा। ये इस तरीके से बना लिया। अब ये आता है यहाँ पर इस तरीके से, इधर से भी ये आता है यहाँ पर, तो यहाँ पर टाउ बी होता है। ये कैसे कैलकुलेट करना है ये तरीका ऑलरेडी मैंने बताया है। ये बी पर है टाउ बी, ठीक है। अब ये जो सी है ना, यहाँ पर, यहाँ से, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ पर कितना आएगा, shear stress इतना आता है, shear stress यहाँ तक आता है, तो यहाँ पर टाउ सी होता है, यहाँ पर टाउ सी जितना आएगा, ठीक है। और जो मिडल वाला है, यहाँ पे न्यूट्रल एक्सिस है, वो कहाँ कैसे आएगा, इस तरीके से आएगा, और यहाँ पे उसका टाउ मैक्सिमम होता है, टाउ मैक्सिमम यहाँ पर होता है। तो इस तरीके से उसका फिगर आप देखने को मिल सकता है, इस तरीके का डायग्राम आपको उसका मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जब ड्रॉ करके बता दोगे तो आपका ये कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से पहले नंबर तो सेक्शन बनाने आना चाहिए, क्योंकि बुक में दिया नहीं रहेगा सेक्शन, तब उसके बेस पे आप उसका stress distribution, shear stress distribution diagram आप बना पाओगे, अदरवाइज नहीं बन पाएगा। तो ये चीज़ें भी याद रखने का, ठीक है। रेक्टेंगुलर सेक्शन रेक्टेंगल जैसा होगा, ट्रायंगल सेक्शन होगा, I section होगा, हॉलो रेक्टेंगल होगा, हॉलो circular होगा, टी सेक्शन होगा, ठीक है। और circular और channel सेक्शन मैंने तो बता ही दिया। तो इस तरीके के जब भी सेक्शन दिए जाते हैं तो उसका किस तरीके से डायग्राम बनता है, ये चीज़ें आपको आनी चाहिए। तो ये चीज़ें मैंने बता दिया हैं और आप इसको अपने अकॉर्डिंग इसको समझ सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे दोनों मैंने यहाँ पर शो करके बता दिया है। तो ये चीज़ें देख के आप आसानी से समझ सकते हैं और इस प्रकार से डायग्राम बना के आप 100% मार्क्स गेन कर सकते हैं। तो देखते रहिए और अपने आप को बेस्ट बनाते रहिए।